नमस्कार दोस्तों, वर्ल्ड अपडेट 79 के चैनल से आज हम आपको एक किचन गार्डन से जुड़े हुए नए शब्द के बारे में बताने जा रहे हैं, जो है माइक्रोग्रीन्स। इनका यूज़ आजकल भारत के किचन गार्डन में सबसे ज़्यादा किया जा रहा है और कोरोना के बाद हमारी हेल्थ को लेकर ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर चीज़ सामने आ रही है, जिसका लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि ये सारे माइक्रोग्रीन्स बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स से भरपूर होते हैं। आज हम आपको इस वीडियो में यही बताने वाले हैं कि माइक्रोग्रीन्स क्या होते हैं, इनके क्या फ़ायदे होते हैं, कैसे इन्हें उगाया जाता है और किस तरह इनका इस्तेमाल हम खाने में कर सकते हैं। लेकिन उसके पहले वही बात दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिए। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि आखिर ये माइक्रोग्रीन्स क्या होते हैं। अगर हम भारत जैसे देश की बात करते हैं तो हमारे यहाँ पहले जवारे का चलन था। जब नवरात्रि आती है तो जवारे उगाए जाते हैं और कैंसर जैसी बीमारी के इलाज में भी इस जवारे से मिलने वाला जो रस होता है उसके कई फ़ायदे देखे गए हैं। बस ठीक इसी तरह से माइक्रोग्रीन्स होते हैं जो अलग-अलग तरह की अनाज, सब्जी या हर्ब से उगाए जाते हैं और जवारे की तरह ही इनका इस्तेमाल किया जाता है। फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि सीधे मिलने वाले अनाज और सब्जियों से हमें जो पोषक तत्व मिलते हैं उसकी अपेक्षा इन माइक्रोग्रीन से हमें कई गुना ज़्यादा पोषक तत्व प्राप्त होते हैं, जिसकी हमें आज के इस युग में सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। माइक्रोग्रीन से जुड़ी हुई एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि कई लोग माइक्रोग्रीन्स को उगाना और स्प्राउट्स को जो हम रेडी करते हैं घर पे, उस चीज़ को एक ही समझ बैठते हैं। ये एक नहीं है, दोनों में कुछ समानताएं हैं तो कुछ अंतर भी हैं। इसके बा, बारे में हम आगे वीडियो में बात करेंगे, लेकिन उसके पहले हम सबसे पहले माइक्रोग्रीन्स के बारे में ही डिटेल में समझते हैं। दोस्तों, कई तरह की रिसर्च में यह भी पाया गया है कि इन माइक्रोग्रीन्स में सामान्य भोजन की अपेक्षा 400 गुना से ज़्यादा पोषक तत्व पाए जाते हैं। ये अब हम आपको बताते हैं कि माइक्रोग्रीन्स में प्रमुख रूप से किन्हें शामिल किया जाता है। इनके नाम हैं सनफ्लावर, ब्रोकली, चुकंदर, मूली, मेथी, धनिया, पालक, कैबेज और कॉर्न। इसके अतिरिक्त आप चाहें तो घर पर उपलब्ध बीजों से भी इन माइक्रोग्रीन्स को उगा सकते हैं और नहीं तो इनके बाज़ार में रेडीमेड सीड्स के पैकेट आपको मिल सकते हैं, जिन्हें आप लाकर आसानी से छोटी-छोटी ट्रे, प्लेट्स या छोटे उथले गमलों में मिट्टी भरकर इन्हें उगा सकते हैं। ध्यान रखिए, जितने भी आप गमलों का या ट्रे का इस्तेमाल करेंगे इन्हें उगाने के लिए, उनके तले में छेद होना चाहिए ताकि पानी जो है रुका न रहे, सीधे बह जाए और मिट्टी में नमी बनी रहे।
माइक्रोग्रीन्स को उगाने में ख़ास बात ये रहती है कि जब हम इनको जब ये तैयार हो जाते हैं, जब हम इन्हें काटते हैं तो हम इन्हें जड़ों से नहीं उखाड़ते हैं, कैंची से इन्हें काटते हैं, जिससे कि इनकी जड़ें वहीं रहती है और कई बार ये फिर से उगाते हैं। लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि आगे इनमें नहीं उग रहे हैं तो हमें मिट्टी को सिर्फ पलटना है और नए बीजों को डाल देना है। अगले सात दिन तक फिर रोज़ पानी से स्प्रे करना है। अगले सात से दस दिनों में अगले माइक्रोग्रीन्स फिर रेडी हो जाते हैं, जिनका आप भरपूर उपयोग कर सकते हैं। माइक्रोग्रीन्स उगाने में ख़ास बात यह रहती है कि इन्हें बहुत ज़्यादा तेज़ धूप की ज़रूरत नहीं होती है। शुरू के कई दिनों तक आप इसे छाँव में भी रख सकते हैं और जब बाद में काटने के कुछ एक या दो दिन पहले हम इसे सनलाइट में रख सकते हैं। ये बात भी ध्यान देने लायक है कि माइक्रोग्रीन्स की जड़ें खाने के काम में नहीं ली जाती है। माइक्रोग्रीन्स का इस्तेमाल फ्रेश ही किया जाता है, यानी आप इन्हें स्टोर करके नहीं रख सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा दो दिनों के भीतर इन्हें इस्तेमाल कर लेना चाहिए। तो इस तरह आप उच्च गुणवत्ता के पोषक तत्वों को अपने किचन गार्डन से अपने परिवार के लिए आसानी से उपलब्ध करा सकते हैं।